हालो फ्रेंस नमेशकार आज हम बात करेंगे कि आप पेन से दुख से दर्द से नेगिटिविटी से कैसे बाहर आ सकते हैं देखे फ्रेंस आपने देखा होगा अक्सर जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती जाती है हम stress में, negativity में, परेशानEوں में, दिकतों में अपने आपको घिरापाते हैं लेकित वहीं चोते बच्चे होते हैं हमेशे अपनी मस्ती में मस्त होते हैं खेलते हैं, कूटते हैं अपनी ही मस्ती में एक दम से हसते रहतें फिलकिलाते रहतें इनके पीछे का सर्फ और सरफ एक ही कारण होता है वो होता है आपके सास लेने का तरीका गलत और बच्चों के सास लेने का तरीका सही जी हाँ, जो छोटे बच्चे होते हैं, वो बिलकुल गहरी सांसे बार लेते हैं और गहरी सांसे छोड़ते हैं गहरी सांसे लेते हैं और गहरी सांसे ही छोड़ते हैं लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं, हमारी सांसे छोटी हो जाते हैं आप कुछ चेक कर सकते हैं, आपकी सांसे सरफ जादा से जादा आपके फेफडों तक आती है, आपकी छाती तक आती है, लेकिन छोटे बच्चे सांसे गहरी भरके अपनी नाभी तक लेके जाते हैं, और एक्जेल, इनहेल बच्चे वो कुदरती होता है, अपने आप करते हैं अगर आप भी चाहते हैं, अपने जीवन में खुशियां, एप्पीनस, प्यार, प्रेंग, तो अपनी साशों को गहरा करें, जैसे ही आपकी सासे गहरी होगी, आपके मन से दुख, टेंशन, पर इसानी, अंग्जाईटी, सारी चीछे, चली शाएंगे, आप प्रेजन्ट में चीना सीख जाएंगे हाई वाइब्रेशन में रहेंगे इश्वर अल्ला परमात्मा से करेक्शन आपको चबुसों घंटे बैड जाएगा अपनी सांसों पर ध्यान दे जैसे ही आपकी सांसे ठीक होएंगे आप देखेंगे आपका जीवन बतलना शुरू हो जाएगा आपके जीवन से दुख, चिंता, परेशानी, एंग्जाइटी सारी की सारी नेगिटीव चीज़े जाने लगेंगे और आपने जीवन को अच्छे से जी पाएंगे तो डेली आप 10 मिनट तक दीप ब्रिधिंग एक्सराइस जरूर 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 करें अगर 15 मिनट करें तो बहुत अच्छी बात है, दीप ब्रिधिंग एक्सराइस, 24 गंटे में से सिर्फ 15 मिनट अपने लिए निकाल के देखिए, जीवन खुशियों से भर जाएगा, दीप ब्रिधिंग एक्सराइस, बहुत जरूरी है आपकी खुशियों के लिए, थैंक फो आचिक,